श्री ब्रह्मा जी का काल स्वरूप और उम्र का विवरण। श्री मैत्रेय जी पराशर जी से कहने लगे, भगवान, जो ब्रह्मा निर्गुण अप्रमेय अर्थात जो नापा ना जा सके, शुद्ध तथा निर्मल आत्मा है, उसको सर्ग आदि का कर्ता कैसे अंगीकार किया जा सकता है? श्री मैत्रेय जी का प्रश्न सुन पराशर जी मुस्कुराए और मैत्रेय जी के प्रश्न के समाधान हेतु कहने लगे, हे मैत्रेय, जब सब भाव पदार्थों की शक्तियां अचिन्त्य अर्थात जो समझ में ना आ सके ज्ञान का मार्ग हुआ करती हैं, इसलिए अग्नि की शक्ति उष्णता के समान ब्रह्मा की भी सर्ग आदि रचना रूप शक्तियां प्राकृतिक हैं। जे अब जिस प्रकार से प्रभु सृष्टि की रचना करते हैं उनका मैं उल्लेख कर रहा हूँ, ध्यान पूर्वक सुनो नारायण। नाम के जगत पिता यह ब्रह्मा जी सदैव उपचार द्वारा ही उत्पन्न हुए माने एवं कहलाए जाते हैं। अपने परिमाण से श्री ब्रह्मा जी अपनी उम्र मात्र सौ वर्ष ही मानते हैं। उस सौ वर्ष का नाम जो ब्रह्मा जी के परिमाण से है, इसका आधा परिधि कहलाया जाता है। हे मैत्रेय, मैंने जो तुम्हें श्री हरि विष्णु जी की काल स्वरूप के विषय में ज्ञान कराया है, उसके द्वारा उस ब्रह्मा की एवं श्री एवं और भी जो धरती पर्वत सागर आदि चराचर जीव जंतु उनकी उम्र का परिणाम होता है। हे मैत्रेय, पंद्रह निमेष का कांठा कहा जाता है। तीसरा कांठा की एक कला होती है, तीस कला का एक मुहूर्त हुआ करता है और तीन मुहूर्त का एक मनुष्य का बारह घंटे का दिन बारह घंटे की रात कहलाया जाता है और तीस ही दिन तथा रात का दो पक्षों वाला एक मास कहलाया जाता है और छह महीने का एक अमन होता है। दक्षिणायन तथा उत्तरायण दो अयन मिलने पर एक वर्ष बनता है। दक्षिणायन देवताओं की रात तथा उत्तरायण देवताओं का दिन होता है। देवताओं के बारह हजार वर्षों के सतयुग एवं त्रेता, द्वापर और कलयुग चार युग हुआ करते हैं। उनका पृथक पृथक परिमाण का ज्ञान मैं तुम्हें करा रहा हूँ, ध्यान पूर्वक सुनो। पराशर जी कहने लगे, पुरातत्व के ज्ञाता सतयुग आदि का परिमाण क्रमशः चार, तीन, दो, एक दिव्य वर्ष कहा जाता है। हर एक युग के प्रारंभ में ही सौ वर्ष की साध्या बताई गई है तथा युग के अंत में उतने ही परिमाण वाले संध्यारा हुआ करते हैं। अर्थात सतयुग आदि के पहले क्रमशः चार, तीन, दो तथा एक दिव्य साल की साध्या तथा इतने ही साल की साध्यांश हुआ करती है। हे मुनिश्रेष्ठ मैत्रेय, इन साध्या और साध्यांश का बीच का जितना भी समय शेष होता है उसको ही सतयुग के नाम से जाना जाता है। मैत्रेय जी बोले, हे मुनिश्रेष्ठ, सतयुग, त्रेता, द्वापर तथा कलयुग को मिलाकर चतुर्युग का निर्माण होता है। इस प्रकार से एक हजार का एक दिन कहा जाता है। हे विप्र, पराशर जी बोले, परम पिता ब्रह्मा जी के एक दिन में चौदह मनु हुआ करते हैं, अर्थात होते हैं। उसका काल कृत परिमाण बताता हूँ, ध्यान पूर्वक सुनो। सप्तऋषि, देवगण, इंद्र, मनु तथा मनु के बेटे एवं राजाओं की रचना एक ही काल में की जाती है और एक ही समय में एक ही काल में संहार होता है। हे अनध, इकहत्तर चतुर्युगों के से अधिक कुछ अधिक काल का एक मनवंतर माना जाता है। इकहत्तर चतुर्युग के परिमाण से चौदह मनवंतरों में नौ सौ चौरानवे चतुर्युग हुआ करते हैं तथा परम पिता ब्रह्मा जी के एक दिवस में एक हजार चतुर्युग हुआ करते हैं, इसलिए छह चतुर्युग और शेष रह जाते हैं। छह चतुर्युगों का चौदहवां भाग कुछ कम पांच हजार एक सौ तीन दिव्य साल हुआ करते हैं। इस प्रकार मनवंतर में आठ लाख बावन हजार दिव्य वर्ष हुआ करते हैं। हे मुनि सतम, मनुष्य की वर्ष गणना अनुसार मनवंतर का परिमाण पूरे तीस करोड़ सड़सठ लाख बीस हजार वर्ष हुआ। इस काल का चौदह गुणा परमपिता ब्रह्मा जी का एक दिन हुआ करता है और उसके अनंतर नैमित्तिक नाम वाला ब्रह्मा प्रलय हुआ करता है। इस वक्त तीनों लोकों क्रमशः भूलोक, भुवलोक तथा स्वर्गलोक जल उठते हैं तथा महलोक में वास करने वाले सिद्धगण बहुत संतापमय होकर जनलोक को गमन करते हैं। इस प्रकार से तीनों लोकों के जलमग्न हो जाने के उपरांत जनलोक में बसने वाले योगियों द्वारा स्मरण किए जाने वाले श्री हरि विष्णु रूपी कमल योनि ब्रह्म त्रिलोकी के ग्रास से तृप्त होने के बाद दिन के बराबर ही परिमाण वाली उस रात शेष शैया पर विराजमान होने लगते हैं और उस समय के व्यतीत हो जाने पर फिर दोबारा सृष्टि की रचना करते हैं। इसी तरह पक्ष, मास आदि गणना द्वारा ब्रह्मा जी का वर्ष होता है, फिर इसी प्रकार से वर्ष होते हैं। इसी तरह ब्रह्मा जी के सौ साल ही उस उर महात्मा ब्रह्मा जी की पूर्ण आयु कहलाती है। हे मुनीश्वर, उन परम पिता ब्रह्मा जी का एक परार्ध व्यतीत हो चुका है, उसका आखिर में पद्य नामक विख्यात महाकल्प हुआ था। हे विप्र, इस वक्त का यह वर्तमान ब्रह्मा के द्वारा के दूसरे परार्ध का वराह नाम का कल्प मनाया जाता है। ओम।